नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। चमोली में Glacier फटने से हुए हादसे के बाद भारी तबाही मची थी। इसके बाद से ही CM Trivendra singh rawat लगातार अहम कदम उठा रहे हैं और कई इलाकों में खुद जाकर क्षेत्रों का दौरा कर रहे हैं। इसी कड़ी में सीएम रावत ने आईटीबीपी अस्पताल Joshimath में भारतीय घायलों से मिलकर उनका हालचाल जाना है। उसके बाद मुख्यमंत्री ने इलाकों का एरियल सर्वे किया है और आपदा प्रभावित गाँव पहुंचे। और वहीं पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत Joshimath पहुंचे हैं। उनके साथ पूर्व विधायक गणेश गोडियाल पहुंचे हैं। दोनों ने साथ में आपदा प्रभावित क्षेत्रों का दौरा किया है। साथ ही आपदा प्रभावित क्षेत्र तपोवन और रैणी गांव में प्रभावित ग्रामीणों से मुलाकात की है। बता दें कि लगातार बचाव कार्य जारी है। 130 मीटर टनल से मलबा हटा दिया गया है। टनल में अभी भी कई लोगों के फंसे होने की संभावना जताई जा रही है। उत्तराखंड में ऋषिगंगा में आई बाढ़ की वजह से अभी तक नंदा देवी Glacier के हिस्से का टूटना अभी तक बताया जा रहा था, लेकिन मसूरी के मशहूर इतिहासकार Gopal Bhardwaj का कहना है कि फरवरी महीने में तापमान माइनस से काफ़ी कम होता है। ऐसे में बर्फ जमी होती है तो बर्फ का पहाड़ कैसे टूटकर गिर सकता है, ये अपने आप में बड़ा सवाल है। उन्होंने कहा है कि इसके पीछे दुश्मन देश China का हाथ नजर आ रहा है। उन्होंने कहा है कि China ने तकनीक का इस्तेमाल कर बर्फ के पहाड़ के साथ नुकसान किया है, जिसके बाद Glacier टूट गया। रैणी गांव में ऋषिगंगा पावर प्रोजेक्ट का डैम टूटने से खासा नुकसान हुआ है। रैणी के पास नीति घाटी को जोड़ने वाला सड़क पुल भी बह गया है। ग्रामीणों ने बताया कि रैणी में शिवाजी और जुगजू में मां भगवती मंदिर भी आपदा में बह गया है। वहीं रैणी गांव के प्रधान की माने तो आपदा आने से तेरह गांव का संपर्क टूट गया है। वहां पर ना तो लाइट है और ना ही संपर्क करने के लिए कोई अन्य साधन है। ग्रामीण आपदा से दहशत में है। वहीं आपदा से टूटे पुल को जल्दी बना दिया जाएगा। हल्द्वानी कोतवाली में चला बवाल काफी मुश्किलों से शांत हुआ है। दरअसल यहां पर जोगेंद्र रतौला और दर्जा राज्यमंत्री तरुण बंसल सहित बीजेपी के कई नेता और पार्षद कोतवाली में धरने पर बैठ गए थे। बाजार क्षेत्र से पार्षद तन्मय रावत की गिरफ्तारी से नाराज मेयर सहित भाजपाइयों ने कोतवाल को हटाने की मांग को लेकर कोतवाली में धरना दिया हुआ है, जिसके बाद पुलिस और प्रशासन के अधिकारियों की मेयर से कई दौर की बातचीत हुई है, लेकिन उसका कोई हल अभी तक नहीं निकला है। जिसके बाद पुलिस प्रशासन ने कोतवाल को पुलिस कार्यालय से अटैच करने के साथ ही पांच दिन के अंदर इस पूरे मामले की जांच के आदेश दे दिए हैं। जिसके बाद मेयर सहित पार्षदों ने अपना आंदोलन खत्म किया है। वहीं अब पुलिस प्रशासन ने भी राहत की सांस ली है और पार्षद तन्मय रावत को भी कोतवाली से जमानत दे दी गई है।
बीजेपी पार्षद की गिरफ्तारी से नाराज हल्द्वानी के मेयर सहित बीजेपी कार्यकर्ताओं ने कोतवाली में बवाल और कोतवाल को हटाने की मांग पर समाजवादी पार्टी ने कड़ा निशाना साधा है। सपा के प्रदेश महासचिव शोएब अहमद ने आरोप लगाया कि हल्द्वानी के मेयर ने 9 घंटे तक कोतवाली को घेराव कर कोतवाली में अपराध का शिलान्यास करने का काम किया है। उनके मुताबिक बीजेपी सत्ता का दुरुपयोग कर रही है और हल्द्वानी के मेयर अब हल्द्वानी के मेयर नहीं बल्कि बीजेपी के मेयर हैं। हरिद्वार में फ्लाईओवर का मेलाधिकारी ने निरीक्षण कर उद्घाटन किया है। सिंहद्वार फ्लाईओवर की एक साइड पूरी होने पर मेलाधिकारी दीपक रावत ने नारियल फोड़कर उद्घाटन किया। मेला प्रशासन और एनएच के अधिकारी इस मौके पर मौजूद रहे हैं। आपको बता दें कि महीने के आखिरी तक फ्लाईओवर की दूसरी साइड भी पूरी कर ली जाएगी, उसके बाद उसका उद्घाटन होगा। हरिद्वार में होने वाले Kumbh को लेकर जारी अनिश्चितताओं पर संत समाज बेहद नाराज है। मंगलवार को हरिद्वार के जयराम आश्रम में आयोजित संत सम्मेलन में संतों ने केंद्र और राज्य सरकारों को जमकर खरीखोटी सुनाई है। संतों के अनुसार देश भर के 90% संतों के पास हरिद्वार में अपने आश्रम नहीं है, इसलिए उन्हें Kumbh पर्व के दौरान हरिद्वार में टेंट लगाकर रहना पड़ता है। लेकिन अभी तक राज्य सरकार ने मेले की अधिसूचना तक जारी नहीं की है। ऐसे में Kumbh कब शुरू होगा, सरकार स्पष्ट नहीं कर पा रही है। संतों ने कहा है कि Kumbh के नाम पर केवल कुछ सड़कों के निर्माण के अलावा रंग पुताई की गई है। कोरोना महामारी के बीच होने जा रहे महाकुंभ के बीच पुलिस एक नई पहल शुरू करने जा रही है। Kumbh मेले में तैनात सभी पुलिसकर्मियों को Kumbh पुलिस प्रशासन ऑनलाइन योग करवाने वाली है, जिससे Kumbh में तैनात सभी पुलिसकर्मी स्वस्थ रहें। आईजी संजय ने बताया कि Kumbh में तैनात सभी पुलिसकर्मियों को स्वस्थ रखने के लिए जल्दी ऑनलाइन योग क्लास की शुरुआत की जाएगी, जिसमें सभी पुलिसकर्मी योग और मेडिटेशन कर खुद को स्वस्थ रख सकेंगे। Lalkuan में दूसरे चरण का कोरोना वैक्सीनेशन शुरू हो गया है। उपजिलाधिकारी ऋचा सिंह ने कोरोना वैक्सीन कोविशील्ड लगवाई है। आपको बता दें कि पुराने बुद्ध बाजार स्थित स्वास्थ्य केंद्र के भवन में ये वैक्सीनेशन अभियान चलाया जा रहा है। दूसरे चरण के कोरोना वैक्सीनेशन अभियान में नगर पंचायत कर्मियों, तहसील कर्मियों और पुलिस कर्मियों को ये वैक्सीन लगाई जा रही है। उत्तराखंड की सीमा दर्रारीट चेकपोस्ट पर चेकिंग के दौरान पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने यूपी की ओर से आ रही एक स्विफ्ट गाड़ी को रोक लिया, जिसके बाद उसकी तलाशी ली तो कार में भारी मात्रा में नशीली दवाइयों की खेप बरामद की गई है। इस नशीली खेप के साथ पकड़े गए दोनों लोगों से पुलिस ने जब सख्ती से पूछताछ की तो अभियुक्तों ने बताया कि सेलाकुई और समावाला इलाके में उनके तीन मेडिकल स्टोर हैं, जहां से वो इस नशीली गोलियों, इंजेक्शन और कैप्सूल को स्कूल कॉलेज के बच्चों को बेचकर मोटा मुनाफा कमाते हैं। फिलहाल पुलिस ने आरोपियों को जेल भेज दिया है। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।